Ester ester to form ester to form, एक मिनट समय दीजिए, थोड़ा सा डिस्टरबेंस है, एडजस्ट कर लूँगा। अब सही है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, अब आपकी चैटिंग जो है हमें मिलती रहेगी। क्या कर रखा है इसमें, सेट करो इसे पूरा। Grignard reagent on reaction with ester to form to form ये, लेकिन एस्टर किसका होना चाहिए ये बात भी मुझे लिखनी थी अभी, थोड़ा सा वो एक्चुअली मैं मोबाइल सेट कर रहा था इसीलिए। एस्टर, लेकिन एस्टर किसका होना चाहिए, एस्टर ऑफ फॉर्मिक एसिड लिख दो, ester of formic acid, ester of formic acid to give secondary alcohol, to give secondary alcohol. अगर फॉर्मिक एसिड के एस्टर से रिएक्शन करता है तो सेकेंडरी अल्कोहल बनाएगा, जबकि जबकि आप अगर रिएक्शन करवाएंगे, अगर रिएक्शन करवाना चाहते हैं इसके किस मॉलिक्यूल से, अगर कराते हैं किसी और भी किसी और एस्टर से, secondary alcohol while while on reaction with while on reaction with ester of ester of other acid, कोई भी एसिड हो, अदर एसिड तो बनाएगा other acid to give to give three degree alcohol. तो ये क्वेश्चन मुझे लगा कि इम्पोर्टेंट है, आ सकता है, इसीलिए मैंने इस पर फोकस किया और मैंने कहा इसे बता ही देता हूँ, ऐसा ना हो कि आ जाए और आप लोग कहें कि सर ने मुझे बताया नहीं था। ठीक है, तो इसको ध्यान दीजिएगा। एक बात, दूसरी चीज़ आपको और बताऊं, यहीं पर रिएक्शन क्या होगी, रिएक्शन क्या होगी ये भी जानना जरूरी है। तो नंबर वन, यहाँ मैंने ले लिया आर एम जी एक्स, इसको आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बोलते हैं, और ये आपने एस्टर ले लिया। तो ज़रा ध्यान दो, ये एस्टर वाला कंपाउंड ये हो गया, ये एस्टर है। अब इसे इसे आर माना है, इसे आर माना है, तो इसे आर डबल डैश कर दो, इसे are dash कर दो, तो आपको याद रहेगा कि आखिरकार बनेगा क्या। तो ये वाला मैं अटैक कराऊंगा, ये वाला आर तो यहाँ पर अटैक कराऊंगा, तो जैसे ही अटैक कराऊंगा तो बनेगा आर डैश, यहाँ पर सी, नीचे आर हो जाएगा और ऊपर आ जाएगा वही आपका ओ एम जी एक्स ऊपर जुड़ जाएगा, तो यहाँ पर ओ एम जी एक्स जोड़ दीजिए और ये हो गया आपका ओ आर डबल डैश। इतनी बात शायद आपको समझ में आ रही होगी, एक बार कमेंट करिए, एक बार कमेंट करके बताइए कि क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही कि क्या हुआ यहाँ पर। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का अटैक कराइए। अब जैसे ही आप क्या करेंगे, इस पर दोबारा एम जी एक्स, अब जैसे सिंपल सा क्या होगा वो समझिएगा ध्यान से, वो समझिएगा ध्यान से, ये बॉन्ड को वापस भेजिए। जैसे ये वापस भेजेंगे तो ये डबल बॉन्ड हो जाएगा, ये बाहर निकलेगा और ये एम जी एक्स भी यहाँ से निकल जाएगा, क्योंकि ये नेगेटिव है और ये है पॉजिटिव, ये है पॉजिटिव। तो इस कंडीशन में क्या बनने वाला है, देखो ये आर हो गया, ये सी हो गया, ये डबल बॉन्ड से ओ हो गया और नीचे वाला आर लगा रहा, ये are dash है, नीचे वाला आर लगा रहा और साथ में निकल गया कंपाउंड आपका एम जी और यहाँ पर एक्स और ये निकल गया ओ आर डबल डैश। तो ये बन गया आपका कीटोन। क्या बन गया, ये कीटोन बन गया। ये कीटोन फर्दर रिएक्शन कर लेता है, ये कीटोन फर्दर रिएक्शन कर लेता है आर एम जी एक्स से। तो मैंने अभी ऊपर पढ़ाई थी कि जब आप कीटोन रिएक्शन करता है आर एम जी एक्स से तो क्या बनता है, तो फिर बन जाता है आपका थ्री डिग्री का एल्कोहल। तो ये कंपाउंड फिर आप कौन सा बनाना पड़ेगा, फिर आपको बनाना पड़ेगा थ्री डिग्री का एल्कोहल, यानी कि यहाँ पर OH बन जाएगा और साथ में अब आपको याद आ गया होगा आर और यहाँ पर OH और यहाँ पर X, ये एम जी एक्स बन जाएगा। इस तरीके से ये कंपाउंड बनता है। तो ये मैंने नोट कर दिया है। अब फॉर्मिक एसिड, ये तो वो बात हो गई कि अगर कोई भी अदर एसिड है तो फिर थ्री डिग्री का एल्कोहल आंसर लगा करके आइएगा। लेकिन अगर फॉर्मिक एसिड का एस्टर है, मान लो मैंने ये फॉर्मिक एसिड का एस्टर लिया O C two H five, ये इथाइल फॉर्मेट कहलाता है, ये कहलाता है Manu ji ethyl formate, ethyl, ये इथाइल फॉर्मेट कहलाता है। इथाइल फॉर्मेट की रिएक्शन अगर आपने ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से करा दी, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए सपोज कर लो आर एम जी एक्स से आपने रिएक्शन करा दी, तो आर तो पता है यहीं पर अटैक करेगा और ये एम जी एक्स यहाँ पर अटैक करेगा, तो ये कंपाउंड जो बनेगा वो आर यहाँ पर सॉरी एच लगा लो, जैसा है वैसा ही लिखो जिससे दिक्कत आपको नहीं आएगी। यहाँ पर एच हो गया, यहाँ सी हो गया, यहाँ ओ एम जी एक्स जुड़ जाएगा और यहाँ पर आपका आर हो गया, ठीक है, और यहाँ पर आपका O C two H five हो गया। इतना तो आप बना ही लेंगे, हंड्रेड परसेंट श्योर है। हम्म अब क्या करना है, अब देखो, अब यहीं पर आपको करना क्या पड़ेगा कि सिंपल तरीके से इसका हाइड्रोलिसिस करा दीजिए। जब सिंपल तरीके से आप इसको हाइड्रोलाइज कराएंगे तो हाइड्रोलिसिस के टाइम पर ही ये बात आपको ध्यान देनी पड़ेगी कि जो ये वाला ग्रिग्नार्ड रिएजेंट लिया जाता है, ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट लंबी चेन का भी हो सकता है, सिंपल भी हो सकता है, एंड सो ऑन, कोई भी कंपाउंड माना जाता है। ये बात आप ध्यान दीजिएगा, नहीं तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। अब जैसे मान लो ये C H three C H two, यहाँ सी एच है और ये ओ एच है। मेन बात ये है ये टू डिग्री का अल्कोहल देखो कैसे बनेगा। आप जैसे इसको हाइड्रोलाइज कराओगे, हाइड्रोलाइज कराओगे तो यहाँ से H जुड़ेगा, ठीक है, यहाँ से H चला जाएगा, दिख रहा है आपको, और यहाँ से O। तो अब आपको एच टू ओ कैसे निकालना है, यहाँ से भी आपको H दिखना चाहिए। तो अब आप नोटिस कर पा रहे होगे, सॉरी यहाँ पर नोटिस कर पा रहे होगे कि इस तरीके से आप पानी डालिए कि यहाँ पर टूटने की जो कंडीशन है वो कैसी हो जाए, वो हो जाए एच ओ एच। देखो ये पानी निकला, यहाँ पर देखो H, यहाँ पर आप H ले लीजिए और यहाँ पर आप O H ले लीजिए। तो कंडीशन क्या आपको दिखाई देगी कि प्रोडक्ट मिलेगा आपको आर सी एच, एक तरफ O H लग जाएगा, है ना, एक तरफ O H लग जाएगा और दूसरी तरफ जो कंपाउंड H वाली कंडीशन है वो एक एल्काइल ग्रुप दूसरे साइड से भी जुड़ जाता है, यानी कि दो एल्काइल इस तरीके से लेना पड़ते हैं कि यहाँ पर two R M G X attack होता है। टू आर एम जी x होगा तो एक आर एम जी एक्स इसके साथ में चला जाएगा और एक M G O H S इसके साथ में चला जाएगा। तो इसका मतलब ये हमारा हो गया टू डिग्री का एल्कोहल। तो ध्यान दीजिएगा कि आर एम जी एक्स दो अटैक कराइएगा, पहले सिंपल, या फिर ऐसा कर लो कि एक अगर अकेला ही कराना चाहते हो तो फिर मैं आपको एक तरीका और बता देता हूँ। एक तरीका और समझ लीजिए आप, क्या तरीका हो सकता है वो देखिए आप। पहले मैं बैक कर दूं, दूसरा तरीका भी आपको बता देता हूँ, इजी तरीका बताता हूँ जिससे कि आपको परेशानी ना होने पाए। चलो थोड़ा सा पेन हैंग कर गया, रुक जाइए बस एक मिनट का समय दीजिए, इजी तरीका भी बता देता हूँ। ठीक, देखिए अब मैं आपको ये मैं मिटा देता हूँ और आपको एक इजी मेथड से समझाने की कोशिश करता हूँ कि हो सकता है ये मेथड थोड़ा सा आपको टिपिकल लगे। देखो सबसे पहले तो आप वही काम करो, H यहाँ पर ले आओ, C यहाँ ले आओ, डबल बॉन्ड O ले आओ, और है ना डबल बॉन्ड O की जगह आप ऐसा करो यहाँ पर सिंगल बॉन्ड O लगा करके एम जी एक्स लगा लो। तो यहाँ पर ओ एम जी एक्स लगा लो, यहाँ पर R लगा लो और यहाँ पर आप लगा लो O C two H five लगा लो। देखो एक तरीका तो ये था। अब इसमें क्या करो, दोबारा करा दो reaction R M G X की। जैसे ही दोबारा आर एम जी एक्स की कराओगे तो अब की बार में निकाल दो आप, यहाँ हो गया H, यहाँ हो गया C, यहाँ O H O M G X लगा हुआ है और यहाँ पर हो जाएगा आपका सिंपल सा आर जुड़ जाए, H पहले से जुड़ा है, एक आर एक आर ये वाला जोड़ दो ये वाला ये वाला आर जोड़ दो, ये वाला आर आपने यहाँ जोड़ दिया और निकाल दो M G O C two H five निकाल दो और एक्स निकाल दो। देखो अब इजी कर दिया मैंने। अब इसको वाटर से नहलवा दो, जैसे ही वाटर डालोगे तो अब यहाँ पर क्या होगा, H इधर O H इधर, देखो हो गया ना सिंपल। तो यहाँ H हो गया, यहाँ C हो गया, यहाँ O H हो गया, यहाँ पर R आ गया, यहाँ पर R बन गया ना टू डिग्री अल्कोहल, और निकल गया M G O H X। <clears throat> इस तरीके से भी कर सकते हो, कोई तरीका, ये दोनों तरीके ठीक है। एक तो ये ध्यान देना सब लोग, ठीक है। इसके बाद एक रिएक्शन मैंने बताई थी आर एम जी एक्स की हाइड्रोजन साइनाइड से। तो आर एम जी एक्स की रिएक्शन अगर हाइड्रोजन साइनाइड से कराते हो, एच सी एन से कराते हो, तो इसको आपको ओपन करके लिखना पड़ेगा मेरे हिसाब से। अगर आप ओपन कर लो तो ज़्यादा बेटर है। सी ये आपका ट्रिपल बॉन्ड एन हो जाता है, ये आर आएगा, एक लात यहाँ मारेगा, बॉन्ड कूद के इधर जाएगा, एन एम जी एक्स बन जाएगा। तो यहाँ R C H double bond N M G X. Manu Upadhyay ji समझ में आ रही बात आपको नहीं? इसको आप क्या करिए, पानी से नहलवा दीजिए। जैसे दो पानी डालोगे आप तो ओ एच यहाँ पड़ेगा, एच तीन यहाँ पड़ेगा, ओ एच यहाँ पड़ेगा, तो प्रोडक्ट आपके सामने आ जाएगा। R Lubna very very good evening. तो आर सी एच ओ बना और साथ में आपका अमोनिया निकल गया। रिवीजन हो रहा है लुबना, रिवाइज कर लो। तो यहाँ पर ओ एच हो गया, सब लोग रिवाइज कर लो फटाफट। ये हो गया एल्डिहाइड मिल जाता है। अगर एच सी एन से कराया तो एल्डिहाइड, और अगर C H three C N से कराया तो कीटोन मिल जाता है। देख लो आर एम जी एक्स कल जहाँ पर मैंने छोड़ा था उसी के आगे मैंने कंटिन्यू कर दिया है। तो सभी लोग प्रॉपर वे में फटाफट रिवाइजर रिवीजन अपना मार लो, क्योंकि बस कल तक रिएक्ट परसों पेपर ही है झारखंड वालों का, तो ध्यान दीजिए, परसों के नरसों पेपर है, ध्यान दीजिए। यहाँ पर हो गया सी एच थ्री, यहाँ पर सी हो गया, नीचे आ गया आपका आर, यहाँ double bond N M G X आ गया। इसको ध्यान दे लीजिए। और इसको जैसे ही आप हाइड्रोलाइज कराएंगे दो वाटर के मॉलिक्यूल से, तो मैंने आपको बताया यहाँ तोड़ दो, यहाँ तोड़ दो, इसे O ले लो, यहाँ पर एच तीन ले लो, यहाँ ओ एच ले लो। प्रोडक्ट क्या आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा सी एच थ्री, यहाँ आ जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर आर, साथ में क्या निकलेगा, अमोनिया निकलेगा और निकलेगा एम जी ओ एच का ओ एच और एक्स, ये निकल जाएगा। तो ये चीज़ ध्यान देने वाली होती है कि आखिरकार हम लोगों को करना क्या है। तो ये कुछ रिएक्शंस थी जो आपको ऑलरेडी पता होनी चाहिए और ये रिएक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है। इनमें से न मिले तो बताना, हंड्रेड परसेंट रिएक्शन मिलेगी, एक हज़ार परसेंट, ना हंड्रेड भी नहीं, एक हज़ार परसेंट रिएक्शन मिलने वाली है, ये बात जान लो। अब थोड़ा सा रिवीजन करा देता हूँ आपका। हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको रिवाइज कर लो। हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड बिहार में है, ये दिया है, तो यहाँ लिख देता हूँ हेट्रोसाइक्लिक हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड, ये बिहार में टॉपिक आ सकता है।
हेट्रो हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड ये इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में है, इसीलिए आपको नोटिस कर लेना चाहिए कि ये टॉपिक में से कम से कम चार क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन आपके सिलेबस में एस्टेट में मिलेंगे। बिहार सुपर स्टेट में लगभग तीन क्वेश्चन का दायरा मुझे पता है कि तीन क्वेश्चन यहाँ से संभावित हैं, तीन क्वेश्चन संभावित हैं, इसीलिए इस पे मैं स्टार भी लगा रहा हूँ। इसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा मेरे प्यारे बिहारी साथियों, समझ गए? नहीं यार, एक बार हाँ हूँ भी कर दिया करो, कतई साइलेंट मोड में जिंदा लाश की तरह पड़े रहते हो भाई। देखो पहले तो आपको ये बताऊं, हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड वो कंपाउंड होते हैं जिनमें कोई हेट्रो एटम होता है। तो यहाँ लिख देता हूँ कंटेनिंग, यानी कि हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड कौन से होते हैं, heterocyclic heterocyclic compounds heterocyclic compounds are those are those stable rings stable rings which contain which contain heteroatom heteroatom। अब इसमें कौन कौन से हेट्रोएटम हो सकते हैं, जैसे कि जनरली जो हेट्रोएटम है नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, सल्फर, यही आपके में मेन है, बाकी तो हैं बहुत, लेकिन फिलहाल यही तीन हैं। हम्म मतलब अगर आपसे कोई कहे कि फास्फोरस, बोरॉन ये हो सकता है तो रेयरली हो सकते हैं, ज़्यादा नहीं हो सकते हैं। अब ये दो कैटेगरी के कंपाउंड हैं, इंपॉर्टेंट जो बातें हैं वो बताता चल रहा हूँ। सबसे पहले ये फाइव मेंबर्ड रिंग की बात कर लेता हूँ मैं, तो यहाँ आ जाओ। सबसे पहले मैं बात करूँगा आपसे five membered ring, number A, five membered ring कौन कौन से होते हैं, फाइव मेंबर्ड मेंबर्ड रिंग। और ये फाइव मेंबर्ड रिंग वाले में आपके जो सिलेबस में है सबसे पहला कंपाउंड है ये वाला, जिसको हम लोग पायरॉल के नाम से जानते हैं। ये कंपाउंड है आपका पायरॉल, तो यहाँ लिख देता हूँ P Y double R O L E, pyrrole है। फिर दूसरा कंपाउंड आपका जो है वो ये हो जाता है ये वाला, इसको हम लोग कहते हैं फ्यूरॉन। आपको पता होगा ये हमारा है फ्यूरॉन। और तीसरा कंपाउंड हमारा है थायोफीन, है ना, थायोफीन, यानी कि अगर मैं यहाँ पर सल्फर लगा देता हूँ तो यहाँ पर बन जाता है, इनके नाम याद रखना भैया, ये हो गया थायोफीन, ठीक है। आई यू पी ए सी name भी पूछे जा सकते हैं, इसलिए आई यू पी ए सी name भी याद रखना। इसका आई यू पी ए सी name अगर मैं बात करता हूँ तो एजोल है, azole, A Z O L E, azole के नाम से जाना जाता है। इसको हम लोग ऑक्साजोल के नाम से जानते हैं, तो ऑक्सोल बोलते हैं जनरली।
ऑक्सोल, और इसको हम लोग थायोल बोलते हैं। तो ये आई यू पी ए सी नाम आपसे पूछे जा सकते हैं पेपर में, याद रखिएगा, ठीक है। टेट्राहाइड्रोफ्यूरॉन वो फिलहाल हाइड्रोसाइक्लिक नहीं है, लेकिन जानकारी रखिएगा, टी एच एफ जो हो होता है। उसके बाद आ जाता है सिक्स मेंबर्ड रिंग। समझ में मनु जी बात आ रही है? तो यहाँ आ जाता है सिक्स मेंबर्ड रिंग। अब ये सिक्स मेंबर्ड वाले कौन से होते हैं वो भी मैं आपको बताए दे रहा हूँ। सिक्स मेंबर्ड में केवल एक ही सिलेबस में है जिसका नाम है पायरिडीन, ठीक है। सिक्स मेंबर्ड का केवल एक ही रिंग आपके सिलेबस में है जिसका नाम है पायरिडीन, ठीक है। ये मैंने पायरिडीन लिख दिया, इसको ध्यान दिए। इसका नाम आई यू पी ए सी आपको पता है, इसका नाम आई यू पी ए सी अगर पता है तो बताइए। इसका आई यू पी ए सी name है एजाइन, याद रखना एजाइन, ये पूछा गया है पेपर में इसलिए आ सकता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये तो ये याद रखो आप। दूसरे कुछ कंडेंस्ड हाइड्रोसाइक्लिक हैं, वो भी आपको याद रखना चाहिए, कंडेंस्ड हेट्रोसाइक्लिक। तो सी पार्ट में लिखे दे रहा हूँ condensed condensed heterocyclic heterocyclic condensed heterocyclic compound कौन से होते हैं ये बात भी आप जान लीजिए। देखो ध्यान से, सबसे पहले तो इंडोल को जानो, इंडोल को जानो। तो इंडोल बनाने के लिए आपको एक तो साइक्लिक हेक्सागन वाला रिंग बना देना है और पड़ोस में पायराडीन वो पायरोल जोड़ देना है, तो ये बन जाता है इंडोल। अंदर पूरी बॉन्डिंग कर दीजिए, ऐसे बना दो, कोई दिक्कत नहीं इसको, या अंदर बना लो, इस साइड में भी बना सकते हो। तो ये आपका कंपाउंड इंडोल के नाम से जाना जाता है, ये इंडोल हो गया। इसी का बहन क्विनोलिन बना लो आप, इसी की बहन आप क्विनोलिन बना लो। जो सिलेबस में केवल उन्हीं की बात कर रहा हूँ, एक्स्ट्रा बात ना मैं करने के मूड में हूँ क्योंकि समय कम है और इस कम समय में मुझे ज़्यादा काम आपको कर देना। इसका नाम है क्विनोलिन, इसका नाम क्विनोलिन है, इसको आप पढ़ लीजिए। इंडोल का नाम याद रखना है, ये कंडेंस्ड हेट्रोसाइक्लिक होते हैं। और एक आपको आइसोक्विनोलिन पढ़ लेना है, मतलब एन को उठा के उसके बगल में, इसके बगल में रख देना है, तो ये कंपाउंड हो जाता है आपका आइसोक्विनोलिन। तो यहाँ पर आ जाइए, ये हो गया आपका आइसोक्विनोलिन। तो यहाँ ऐसे लगा दीजिए, ये कंपाउंड आपका पूरा हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है। तो ये याद रखना, ये हेट्रोसाइक्लिक एक्चुअल में क्या होता है, ये कंडेंस्ड हो गए रिंग, तो इन्हें कंडेंस्ड हेट्रोसाइक्लिक के नाम से जाना गया, ये चीज़ आप जानिएगा, ठीक है। अब हम लोग आ जाते हैं इनकी जनरल प्रिपरेशन पर। तीनों की प्रिपरेशन आपको बताए दे रहा हूँ। प्रॉपर्टीज़ में इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं, उनको जरूर देखिएगा। तो मैं बता रहा हूँ, सबसे पहले मैं पायरोल की प्रिपरेशन आपको बताता हूँ। प्रिपरेशन ऑफ, यहाँ हेडिंग बना देता हूँ बड़ा बड़ा प्रिपरेशन, और तीनों साथ में ही बताए दे रहा हूँ, जिससे आप हमसे ये बिल्कुल नहीं कहेंगे कि सर आपने बताया नहीं। तो यहाँ पर मैं हेडिंग बना रहा हूँ प्रिपरेशन। तो प्रिपरे प्रिपरेशन। अब प्रिपरेशन में भैया हम लोग क्या करेंगे, ध्यान दो। सबसे पहले प्रिपरेशन पढ़ेंगे पायरॉल की। किसकी पढ़ेंगे? पायरॉल की पढ़ लेते हैं। पायरॉल के लिए हमें क्या करना है, हमें पायरॉल के लिए अमोनियम म्यूकेट लेना पड़ता है। अमोनियम म्यूकेट लो या फिर हम एसिटाइलिन से भी बना लेते हैं। फिलहाल पेपर में अमोनियम म्यूकेट आ सकती है, वही मैं बताऊंगा भी। तो देखो अमोनियम म्यूकेट क्या होता है, पहले तो ये देखो, यहाँ पर H ले लो, यहाँ पर आप OH ले लो, एक काम ये करो, फिर वही सेम कॉपी करो, यहाँ H ले लो, यहाँ पर OH, इतना काम कर लोगे। फिर यहीं पर बॉन्ड लगाओ ऐसे करके, ठीक है, नीचे की तरफ। तरीका समझना नहीं तो पछताओगे बाद में। ये H ले लो, फिर यहाँ पर भी कॉपी करो, H ले लो, फिर यहाँ से ही बॉन्ड बनाओ, बीच में एक O लगा करके ऐसे ऐसे OH, ठीक है, यहाँ पर ऐसे OH। अभी बैलेंसी तीन ही दिख रही है, तो एक यहाँ पर C double O C double O N H three ले लो, हाँ नहीं ammonium salt N H four ले लो, C S three C double O N H four, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, ये कार्बन है। यहाँ पर भी C double O N H four, इसे अमोनियम म्यूकेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, याद रखो, अमोनियम म्यूकेट। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ अमोनियम म्यूकेट लिखे दे रहा हूँ, ठीक है। अब इस अमोनियम म्यूकेट को जब हीट करोगे और इसको जल डाल करके, ए, मतलब जैसे हीट करोगे तीन वाटर के मॉलिक्यूल, जल डालना नहीं, तीन निकाल देना। कैसे निकालना है तीन, वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखो ये वाला आपको जो बॉन्ड दिख रहा है, ये वाला OH यहाँ से जाएगा, जब OH यहाँ से जाएगा तो ये वाला बॉन्ड इधर घूमेगा, एक पानी ये निकला, दिखा आपको, ये वाला OH जाने दो, ये वाला H अंदर, दूसरा पानी निकल गया, तीसरा वाला ये O जो है, ये वाला जो बॉन्ड है, ये वाला, ये यहाँ जाएगा, जब यहाँ जुड़ेगा तो ये वाला OH बाहर आ जाएगा, तो तीन वाटर निकल गए ना। तीन वाटर निकलते ही स्ट्रक्चर बदल गया। स्ट्रक्चर क्या रह गया, ऊपर ऐसे रह गया, ऐसे रह गया, ऐसे रह गया, एक ऑक्सीजन लगा रह गया, ये ऐसे रह गया, ये आपको दिखने लगा होगा। अब यहाँ पर वाकई वो रिमेनिंग रहा C double O N H four तो कांस्टेंट रहा, ये पॉजिटिव नेगेटिव, यहाँ पर भी C double O N H four positive negative रहा, नेगेटिव पॉजिटिव ऐसे रहा। अब आपने फिर इसे हीट कर दिया गुस्से में, फटाफट फिर हीट कर दो। जैसे हीट करोगे इसे, देखो इसकी दुनिया बर्बाद हो जाएगी। इसे हीट करने पर फिर एक पानी और अमोनिया उड़ा दो, यहाँ से छोटू उड़ा दो, नहीं तो यहाँ पर छोटू जाने दो, दो छोटू निकलेंगे, दो निमोनिया निकलेंगे, है ना। बाकी क्या हुआ, बाकी कुछ नहीं हुआ। बाकी तो ये हुआ कि ये पूरा स्ट्रक्चर नाइट्रोजन एक साथ, एक अमोनिया निकालो, सॉरी एक अमोनिया निकालो तब काम चलेगा, एक नाइट्रोजन अंदर भी ले जाना है ना। तो यहाँ पर N कर दो, यहाँ H कर दो, एक वाटर निकाल दो, अब एच टू ओ, तो ये बन गया आपका पायरोल। इसे पायरोल की ये विधि दो तीन बार बना करके देख लेना, आपका काम हो जाएगा हंड्रेड एंड वन परसेंट। पूछा जा सकता है कौन से कंपाउंड से बन, बनता है, बता देना म्यूकेट से बनता है, कॉमर्शियली फ्यूरॉन से बनाया जाता है, ठीक है, commercially it is prepared by furan. तो यहाँ लिखे देता हूँ commercially, commercially it is It is prepared by prepared by furan. ये फ्यूरॉन से बनता है कॉमर्शियली अगर बनाना है। कैसे? आप फ्यूरॉन ले लीजिए, ये फ्यूरॉन ले लिया आपने, इस फ्यूरॉन को आपने क्या काम किया, अमोनिया के साथ हीट किया, यहाँ पर अमोनिया लिया, A L two O three लिया और स्टीम पास कर दी, तो ये सीधा सीधा सा कंपाउंड बना देना, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर N, यहाँ पर H लगा देना और यह बन गया आपका पायरॉल। इस तरीके से, मतलब ये रिएक्शन केवल याद ही करना है आपको। इसके बाद आ जाता है कि हम लोग फ्यूरॉन कैसे बनाएंगे। तो अभी तो बात पायरोल की थी, अब बात हमारी फ्यूरॉन की आती है। अब फ्यूरॉन बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, फ्यूरोइक एसिड ले लो आप। ये क्या है भैया, फ्यूरोइक एसिड। चलो भाई, ये मैंने फ्यूरोइक एसिड ले लिया। अब फ्यूरोइक एसिड में यहाँ पर मैंने डाल दिया क्विनोलिन। क्या डाला, क्विनोलिन डाल दिया। और जैसे ही मैंने क्विनोलिन डाला तो ये बेचारा सब पूरा हो गया, मतलब सी ओ टू निकल गई, सीधी सी बात, और बन गया आपका फ्यूरॉन। ठीक है, इसी तरीके से थायोफीन आप बना लो। थायोफीन ये पूछी जा सकती है रिएक्शन, इसीलिए आपको पढ़ना भी जरूरी है। थायोफीन बनाने के लिए भी आपको वही करना पड़ेगा, एल्डोपेंटोज लेना पड़ेगा। एल्डोपेंटोज, तो एल्डोपेंटोज कैसे लोगे, बिल्कुल पायरोल वाली कंडीशन में लीजिए। यहाँ C, यहाँ H, यहाँ पर OH लगा दो, यहाँ C, यहाँ पर H और यहाँ पर आप OH लगा लो। इतना काम कर लोगे ना, फिर यहाँ पर ऐसे लाइन खींचो सीधे, फिर वही एक तरफ H एक तरफ C H O, तो एक तरफ H ले लो, एक तरफ C H O ले लो और एक तरफ आप ले लो OH, जिससे कि गड़बड़ ना हो। यहाँ पर वही सेम, एक तरफ आप H ले लो, एक तरफ H, एक तरफ C H O ले लो और एक तरफ आप फिर OH ले लो, ऐसे करके इसको बॉन्ड को अंदर वाले को हटा दो, इसकी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अब क्या करना है, अब जैसे ही आप इसको हीट करेंगे, जैसे आप हीट करेंगे सेम सिचुएशन में आइए, इस वाले हाइड्रोजन का बॉन्ड इधर फेंकिए, इधर बाहर फेंक दीजिए। इस वाले अब अब आप इस वाले OH जो आपको दिख रहा है ना, इस वाले OH को बाहर फेंकिए, ये वाला बॉन्ड अंदर फेंक दीजिए। ठीक है, इस वाले बॉन्ड, इस वाले O को यहाँ जोड़िए, ये वाला OH बाहर फेंक दीजिए। फिर वहीं पर तीन वाटर के मॉलिक्यूल धार से बाहर निकाल दो। अब जैसे ही तीन वाटर के मॉलिक्यूल निकलेंगे बाहर, ये बेचारा बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि इसका पानी निकल गया, ये बेचारा शरीर इसका सूख गया है, बॉडी डिहाइड्रेट कर गई है इसकी। तो यहाँ पर सी एच ओ बचा। अब इसे आप गर्म कर लो सी ए ओ के साथ में, आपको पता है कैल्शियम सॉल्ट, और हीट कर दो। जैसे हीट करोगे कुछ नहीं, सीधा सीधा आपको सल्फर, मतलब सीधा सीधा सॉरी फ्यूरॉन बनाना पड़ेगा आपको। तो यहाँ थायोफिन मैंने लिख दिया, फ्यूरॉन का दूसरा मेथड, फ्यूरॉन चल रहा था ना, फ्यूरॉन का दूसरा मेथड ये तैयार हो जाएगा। कॉमर्शियली हम लोग कैसे बनाएंगे पता लग जाएगा। तो ये आपका हो गया फ्यूरॉन का कॉमर्शियल मेथड, इसको हम लोग कॉमर्शियल मेथड बोलते हैं।
कॉमर्शियल मेथड हो गया ना, मेथड ऑफ फ्यूरॉन हो गया, मैं थायोफीन बोल गया, फ्यूरॉन हो गया, ऑफ फ्यूरॉन, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब दूसरी चीज आपको थायोफीन बनाना है तो थायोफीन बना लेते हैं। अब यहाँ पर हेडिंग बना लेता हूँ थायोफीन। तो थायोफीन को भी बनाने का तरीका आपको पता होना चाहिए, इसमें भी कुछ नहीं है, थायोफीन में भी कुछ नहीं है। आप एन ब्यूटेन ले लो, आप simply N butane, normal butane आप ले लीजिए। ये आपने नॉर्मल ब्यूटेन ले लिया। नॉर्मल ब्यूटेन को आप सल्फर के साथ में हीट कर दो, जैसे छह सौ डिग्री सेल्सियस पर इसे गर्म करोगे तो ये आपका थायोफीन बना देगा, ठीक है। ये बन गया आपका थायोफीन और यहाँ पर थ्री एच टू एस निकल जाएगा। इंपॉर्टेंट है, पढ़ करके जाइएगा, आपको हंड्रेड परसेंट रिएक्शंस मिल जाएंगी, ठीक है। पायरोल में इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, ये याद रखना। तो यहाँ पर नंबर वन पॉइंट ध्यान रखना, pyrrole has pyrrole has intermolecular intermolecular hydrogen bonding, hydrogen hydrogen bonding, इसके अंदर इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, वो आप याद रखना। ऐसे ये मैंने पायरोल बनाया, एन एच बना दिया, याद रखना आप, ठीक है। उसके बाद डॉट डॉट डॉट, यहाँ पर एन, ये एच बना दूंगा और ऐसे ऐसे ये मैंने पायरोल की हाइड्रोजन बॉन्डिंग आपको दिखा दी। तो आप पायरोल की हाइड्रोजन बॉन्डिंग को भी बड़ा अच्छे से याद रखें। कारण यह है कि पायरोल की हाइड्रोजन बॉन्डिंग एग्जाम में अक्सर पूछ ली जाती है और आप लोग फिर परेशान हो जाते हैं कि सर इसकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग कैसे क्या होगी, ठीक है, ये याद रखिएगा, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो समय के अनुसार आपको थोड़ा सा परिवर्तित कर लेना चाहिए। मेरे अकॉर्डिंग थोड़ा सा परिवर्तन जरूरी है और ये परिवर्तन आपको अच्छाई की तरफ ले जाएगा, बुराई की तरफ तो नहीं ले जाएगा, ये बात तो निश्चित है, ठीक है ना, ये बात तो लगभग लगभग निश्चित है। तो जरा थोड़ा सा एक मिनट समय दीजिए, एक कॉपी जो है वो इधर रखी है, वो सेट कर दूँ मैं। चलो क्वेश्चंस कुछ मैं कराऊंगा, इसलिए वो मैंने जिस कॉपी में क्वेश्चंस लिखे हैं वो मैंने निकाल ली है। चलो एक काम तो ये कर लेना कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग किस में है पता होना चाहिए आपको। दूसरी बात है कि अगर मैं स्टेबिलिटी का, रिएक्टिविटी का ऑर्डर देखता हूं तो ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी भी याद रखना, ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी ये भी पूछा जा सकता है बिहार स्टेट में, ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है बिहार वालों। कतई ये मान के चलना कि इनमें से क्वेश्चन तय है, अनुज सर जो बता दिया वो अमर है, भगवान नहीं हूँ लेकिन अनुभव ये कहता है कि क्वेश्चन ये मिल सकता है। एक तो पायरोल ज़्यादा रिएक्टिव होगा फ्यूरॉन से, और फ्यूरॉन ज़्यादा रिएक्टिव होगा थायोफीन से, और थायोफीन ज़्यादा रिएक्टिव होगा बेंजीन से। ये रखा मिलना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, मेरे अकॉर्डिंग रखा मिलना चाहिए, बाकी भगवान की मर्जी जो होगी हुई है वही जो राम रचि राखा, ये तो आप भी जानते हैं, ठीक है। इसकी कुछ रिएक्शंस पोजीशन के अकॉर्डिंग, पोजीशन ध्यान दीजिएगा, पोजीशन आपको पता रहनी चाहिए कि पोजीशन किसकी कहाँ क्या है। तो पोजीशन में सबसे पहले मैं यहाँ पर कुछ भी लगा लूँ आप, पोजीशन तो वही रहती। जैसे मान लो मैंने यहाँ पर सपोज एक्स लगा दिया, तब एक्स यहाँ पर ओ भी हो सकता है, एन भी हो सकता है, एंड सो ऑन, जो भी चाहो सो बनाओ। तो इसके अकॉर्डिंग जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होता है वो पोजीशन नंबर अल्फा पोजीशन होती है, और अल्फा पोजीशन अगर आप चाहोगे तो आप जान लोगे टू और फाइव जो होती है अल्फा पोजीशन। टू फाइव कैसे होती है वो जान लो, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है। ये पोजीशन अल्फा है, ये अल्फा है, ये पोजीशन बीटा है, ये पोजीशन बीटा है। तो अल्फा और बीटा पोजीशन आपको पता रहनी चाहिए मेरे हिसाब से, अल्फा बीटा पोजीशन कौन कौन सी होती है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना चाहिए। और जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होता है वो हमेशा आप याद रखो टू और फाइव यानी अल्फा पोजीशन एक्टिव होती है। अल्फा पोजीशन जो होती है वो एक्टिव होती है। कैसी होती है? एक्टिव होती है, यानी कि टू और फाइव पोजीशन पर ही ज़्यादा रिएक्टेंट, मतलब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन जो होता है वो टू और फाइव पर ही होता है, क्योंकि इसी के रेजोनेंस ज़्यादा बनते हैं, मोर रेजोनेंस बनते हैं, मोर रेजोनेंस। वैसे तो डिटेल बहुत है, लेकिन बात ये कि कम समय में आपको अच्छे ढंग से मैं बता पाऊँ, इसीलिए मैंने ये काम किया है कि आपको ट्रिकी ढंग से, अब मैं रेजोनेंस बनाऊँ उसके बाद तो फिर दिक्कत रहेगी। अब पायरोल में जो रिएक्शंस हैं वो सिंपल है पायरोल की। जैसे कि मान लीजिए आपने ये पायरोल लिया, इसी तरीके से सेम रिएक्शन चलेंगी फ्यूरॉन और उसकी चलेंगी। तो ये पायरोल ले लिया, पायरोल को आप क्या करिएगा, इसी तरीके से नंबर वन यहाँ पर ऐसे लाइन खींच लीजिए और इस लाइन में यहीं से मैं रिएक्शंस आपको बताता चलूँगा। जैसे नंबर वन आपने क्या किया, इसका नाइट्रेशन किया। अब नाइट्रेशन के लिए यहाँ पर एच एन ओ थ्री तो लेना ही पड़ेगा, ठीक है। और मेरी पूरी वीडियो जो बनी है पायरोल की वो देखिएगा, और यहाँ पर एसिटिक एनहाइड्राइड आप ले लीजिएगा। तो टू पोजीशन पे कराना है तो टू पे कराते रहिएगा। मैं एक दो रिएक्शन जो इंपॉर्टेंट है वो बताए दे रहा हूँ, बाकी आप अपने आप हमारे नोट्स में जा करके रिएक्शंस देख लीजिए। एक तो ये पढ़ लेना, ऐसे ही सल्फोनेशन कर लेना, आयोडीनेशन जब होगा वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, बताए दे रहा हूँ। अगर मैं आई टू और एन ए ओ एच डालता हूँ तो वो सब जगह अटैक कर जाता है, तो ये आप सब जगह अटैक करा लीजिए। यहाँ पर एन लिख लो, यहाँ पर एच लिख लो, और ये अंदर बॉन्ड ऐसे ही रहने दो। आयोडीन हर जगह जोड़ दो, यहाँ पर भी जोड़ो, यहाँ पर भी जोड़ो, यहाँ पर भी जोड़ो, यहाँ पर भी। टेट्रा आयोडो पायरोल बनता है, टेट्रा आयोडो पायरोल बोलते हैं। इसी तरीके से अगर क्लोरिनेशन में अगर मान लीजिए S two C L two से आपने क्लोरिनेशन कराया तो जैसे आयोडीन बल जुड़ा है बिल्कुल सेम कंडीशन में आपका क्लोरीन भी जुड़ेगा, C L C L C L और सी एल। यहाँ टेट्रा क्लोरोपायरॉल बन जाता है। ब्रोमीन से कराओगे तो टेट्रा ब्रोमोपायरॉल बन जाता है, यानी कि बी are to से करा लो और यहाँ पर आपको C H three O H लगा देना पड़ेगा। तो उस कंडीशन में फिर आपको क्या लगाना है, उस कंडीशन में आपको लगाना है यहाँ पर बी आर, यहाँ पर बी आर, यहाँ पर बी आर और यहाँ पर बी आर. इसका नाम टेट्रा ब्रोमो पायरॉल हो जाता है। फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन जब कराओगे, सिंपल देखो, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन जब कराओगे आप तो फ्रीडल क्राफ्ट में क्या होगा आपको पता होना चाहिए। Friedel Craft reaction, F C R का मतलब है फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन। और अगर एसाइलेशन है तो यहाँ पर एसाइलेशन लिख देना, और प्रोडक्ट आपका क्या बनाएगा, एसिटाइल जुड़ा है ना, तो अल्फा पोजीशन पर आप एसिटाइल को जोड़ लीजिएगा, यहाँ पर C O C H three को जोड़ लेना, ठीक है। अगर कार्बन डाइऑक्साइड से कराओगे ये रिएक्शन आ सकती है, तो नोट कर लो इस पर, कार्बन डाइऑक्साइड से जब कराओगे तो फिर क्या कंडीशन चलेगी, कार्बन डाइऑक्साइड में, कार्बन डाइऑक्साइड में यहाँ पर N हो गया, यहाँ पर H हो गया, यहाँ पर ये हो गया सी डबल ओ एच, इस तरीके से ये बन जाता है आपका पायरोल टू कार्बोक्सिलिक एसिड। ये आ सकती है पायरोल टू कार्बोक्सिलिक एसिड, ये रिएक्शन आ सकती है, ध्यान दीजिएगा सब लोग। इसके बाद चले आइएगा, अगर आपसे पूछा जाए कि रीमर टीमन करा दो, है ना, तो एक रीमर टीमन और याद रखना आप, रीमर टीमन, तो रीमर टीमन याद रखना। और रीमर टीमन में क्या बनता है, सी एच ओ लग जाएगा ना, यहाँ पर C H C L three लिया जाता है और आपका के ओ एच लिया जाता है, प्रोडक्ट तो सब कुछ वही रहेगा। यहाँ पर आप एन एच ले लेना और इस तरीके से यहाँ सी एच ओ लगा देना। अगर आपसे कोई कहे कि हाउवेन हॉवर्स्ट रिएक्शन कराओ तो C H three C N से करा देना। हाउवेन हॉवर्स्ट रिएक्शन कैसे कराओगे वो मैं आपको बताया, हालांकि ये रिएक्शन आना नहीं है, फिर भी बाई चांस भाई कहा कुछ नहीं जा सकता है। तो हाउवेन नाम मैं बता दे रहा हूँ, हाउवेन हाउवेन हॉस्ट रिएक्शन, S O E S C H, ये रिएक्शन इसमें करते क्या है, C H three C N से रिएक्शन कराते हैं और एच सी एल लेते हैं, कुछ नहीं होता है, केवल ऐसा वही जो ऊपर बना था एसाइलेशन जो फ्रीडल क्राफ्ट का था वही प्रोडक्ट मिलता है, एन एसिटाइल पायरोल मिल जाता है। सेम कंडीशन में यहाँ पर C O C H three आप जोड़ दीजिए, ठीक है, टू एसिटाइल ये बन गया आपका। ये याद रखना, ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन फ्यूरॉन की है, और सॉरी पायरोल की सेम रिएक्शन चलेंगी फ्यूरॉन की और सेम चलेंगी थायोफिन की, सब उसी कंडीशन में है, कोई नई कंडीशन में कोई रिएक्शन नहीं है, ये बात आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलो अब आपको एक चीज़ यहाँ पर बताता चल रहा हूँ कि ऐसी रिएक्शंस को ज़रूर याद कर लेना। कारण ये है कि ये तीनों का कंपैरिजन खूब पूछा जाता है एग्जाम में, और अगर इसका हाइड्रोजन से कराना पड़े तो एक रिएक्शन जो इम्पोर्टेंट मुझे लग रही है वो ये है कि मैं अगर इसका हाइड्रोजनेशन कराऊं तो थोड़ा सा हो सकता है ये आ जाए, तो मैं वो भी नज़र दौड़ा रहा हूँ।
कि ये बता देता हूँ आपको, ये मैं ले लेता हूँ पायरॉल, और अगर मैं पायरॉल में अगर कराता हूँ जिंक और एसिटिक एसिड, यहाँ पर जिंक ले लेता हूँ, यहाँ पर C H three C double O H ले लेता हूँ, और इसमें हाइड्रोजन दो जोड़ दूँ। जैसे ही हाइड्रोजन जोड़ूंगा तो एक एक जोड़ोगे आप, मतलब एच एच जोड़ोगे तो ये तो एन एच हो गया, ये बॉन्ड इधर आ जाएगा। इसका नाम है two comma five dihydro dihydro pyrrole हो जाता है, ठीक है। इधर जोड़ दो आप, इधर की तरफ जोड़ दो, यानी कि इसमें टू एच टू जोड़ना पड़ेगा, निकल की प्रेजेंस लगा देना, मतलब सब हाइड्रोजन जोड़ देना, सब बॉन्ड उड़ा देना। जब सब बॉन्ड उड़ा दोगे तो अंदर बेचारा नंगा हो जाएगा। तो कंडीशन ये हो गई, इसका नाम पायरोलिडीन है, पायरोलिडीन कहलाता है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, एडिशन रिएक्शंस में काउंट होते हैं। ऐसे थायोफिन का कर लीजिएगा, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, कर कर सकते हैं आप। पायरोल जो होता है बेसिक करेक्टर में आता है। पायरोल का जो करेक्टर होता है भैया वो कैसा होता है, बेसिक होता है, इस बात का आप ध्यान दीजिएगा। हाँ, ये पायरोल बेसिक हो गया। अब थायोफिन को देखोगे तो थायोफिन भी उसी कैटेगरी में आ जाता है। तो इनके जो बेसिक करेक्टर हैं उनको भी आप थोड़ा सा याद रखिएगा कि कौन ज़्यादा बेसिक है कौन कम बेसिक है, ये चीज़ भी आ सकती है एग्जामिनेशंस में, ठीक है ना। उसको आपको याद रखना चाहिए मेरे हिसाब से, इम्पोर्टेंट वो भी बहुत ज़्यादा है। दूसरी चीज़ आपको एक और बताऊंगा कि अगर मान लो पेपर में कभी भी ये कंडीशंस आ जाती हैं कि भाई कौन से पेपर में कितनी चीज़ें ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो उनको भी आप याद रखिएगा कि कौन किस कैटेगरी में आ रहा है, ठीक है। तो अब आप नोट कर लीजिए बेसिक करेक्टर में बेसिक करेक्टर किसका कैसा है वो आप नोट कर लो और काम आएगा आपको। देखिए सबसे ज़्यादा बेसिक आता है, अगर मैं देखना चाहता हूँ तो अगर सल ये ये देखो, ये है थायोफिन। थायोफिन का जो लोन पेयर है वो लूजली बॉन्डेड है, इसलिए ज़्यादा बेसिक होगा। उससे कम आ जाएगा आपका पायरोल। पायरोल में नाइट्रोजन का इलेक्ट्रोनेगेटिव पावर और कम हो गया। अगर मैं इसकी बात करता हूँ, मतलब अगर मैं इनके एरोमेटिक करेक्टर की भी बात करूँ तो मुझे लगता है कि एरोमेटिक करेक्टर जो होता है वो इसी ऑर्डर में चलेगा, और उसके बाद सॉरी इसके बाद आएगा आपका, ठीक है, इसके बाद आएगा आपका ये आ गया कंपाउंड फ्यूरॉन, क्योंकि फ्यूरॉन का जो ऑक्सीजन है तो ये एरोमेटिसिटी का ऑर्डर आपको याद रखना पड़ेगा कि कौन ज़्यादा एरोमेटिक है कौन कम एरोमेटिक है। तो ये आप याद रखना, फ्यूरॉन और थायोफिन जो होते हैं रेजोनेंस हाइब्रिड हैं, और ये भी रेजोनेंस हाइब्रिड है, लेकिन इसका लूजली बॉन्डेड रहता है, इसीलिए ये ज़्यादा एसिडिक वो सॉरी ज़्यादा एरोमेटिक। तो यहाँ पर एरोमेटिसिटी का डिक्रीजिंग ऑर्डर हो गया, तो यहाँ लिख देता हूँ decreasing order of order of aromatic character, aromatic character हो जाता है, एरोमेटिक करेक्टर। ये बात आप नोट करके रखिएगा। और इनको हम लोग एन एम आर स्पेक्ट्रोस्कोपी की मदद से पता करते हैं कि कौन ज़्यादा एसिडिक होगा कौन कम होगा। एक तो ये याद रखना। एक इंडोल पढ़ लेना, और इंडोल और एक इंडोल भी पढ़ना, एक क्विनोलिन आइसोक्विनोलिन आप पढ़ लीजिएगा, बस बहुत ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है। लेकिन उससे पहले मैं आपको पायरिडीन के बारे में और बता देता हूँ, जिससे कि आप पायरिडीन से भी कुछ रिएक्शन से वाकिफ़ रहें और उसकी जानकारी भी आपको प्रॉपर वे में रहे कि आप सही से उसका एक्सप्लेनेशन कर पाएँ कि भैया पायरोल क्या है, पायरोल की प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, ये पता आपको रहे। नहीं पता रहेगा तो गड़बड़ हो जाएगी, है ना, नहीं पता रहेगा तो फिर गड़बड़ हो सकती है। इसीलिए मैंने आपसे कहूँगा कि इनको ध्यान से आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। याद रखेंगे मेरी बात को आप परीक्षा में। लुबना, आप तो खैर दूसरी परीक्षा की तैयारी कर रही होंगी, लेकिन मैं ये श्योर हूँ कि आपको ये बात, ये चीज़ें फ़ायदा ज़रूर करूँ करेंगी, ये चीज़ें आपको हेल्प बहुत करेंगी। इसलिए आप उम्मीद है कि आप मेरी बात को ध्यान से सुन रही होंगी। समझ में आपको आ रहा है? थोड़ी सी बातें कर लीजिए, है ना, बोलते बोलते लगातार कंटिन्यू बोलने में थकान भी हो जाती है, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि आपसे बीच बीच में बातें भी कर लूँ थोड़ी सी। जी बताइए। हम्म मनु उपाध्याय जी बताइए, समझ में आ रहा है कुछ? मनु उपाध्याय समझ में आ रहा है कुछ? मेरी वॉइस क्लियर आ रही है आप तक? एक बार मैसेज डालिए उधर से। ठीक, चलिए चलिए बढ़ लेते हैं आगे। अब लास्ट टॉपिक बचा है हमारे पास में, जिसका नाम है, लास्ट टॉपिक हमारे पास में बचा है जिसका नाम है आपका पायरिडीन। यानी कि अब पायरिडीन को कंप्लीट करना है बस, और उसके बाद आप आराम से इसको रिवाइज करिए। कल थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट आपको और बता दूंगा, जिससे कि आपका भला हो जाएगा। परसों फिर आपका पेपर शायद होगा ही, तेरह कल है, तेरह, हाँ परसों आपका पेपर ही होगा। तो रिएक्टिविटी आपने नोट ही कर ली होगी, रिएक्टिविटी आपने नोट ही कर ली होगी। एरोमेटिक करेक्टर में थोड़ा सा चेक करना है मुझे। एरोमेटिक करेक्टर तो सबसे ज़्यादा अगर देखोगे तो आपको मिली मिल ही जाएगा। और इसमें एक चीज़ और याद कर लो, मुझे लगता है मुझे आपको बताना चाहिए बेसिक करेक्टर। तो अगर बेसिक करेक्टर का डिक्रीजिंग ऑर्डर मैं देखूं तो बेसिक सबसे ज़्यादा फ्यूरॉन होना चाहिए, फ्यूरॉन सबसे ज़्यादा बेसिक क्योंकि इसका लोन पेयर रुका रहता है। फिर पायरोल होना चाहिए, पायरोल होना चाहिए, फिर आपका थायोफीन होना चाहिए, थायोफीन। ये बेसिक करेक्टर का ऑर्डर भी आपसे पूछ सकते हैं मंडल जी। खैर आपके मंडल जी जरूरत नहीं पड़ेगी, यहाँ पर लिख लेता हूँ बेसिक करेक्टर का order, basic character बेसिक करेक्टर का ऑर्डर मैं यहाँ पर बता सकता हूँ आपको। एसिडिक अगर देखता हूँ तो फिर एसिडिक उल्टा हो जाएगा, यानी कि सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन होगा, सबसे ज़्यादा एसिडिक जो होगा पायरॉल होगा, पायरॉल सबसे ज़्यादा एसिडिक है। फिर आपका फ्यूरॉन हो जाता है और फिर आपका हो जाता है थायोफीन। ये करेक्टर भी मेरे हिसाब से पढ़ ही लेना, अब दिमाग में आ रहा है जो मैं लिखे दे रहा हूँ। तो ये हो गया आपका बेसिक करेक्टर, ये हो गया एसिडिक करेक्टर, एसिडिक करेक्टर हो गया आपका, ठीक है। इसी तरीके से एरोमेटिक मैंने ऊपर बता ही दिया है, जरूरत आपको पड़ेगी नहीं, एरोमेटिक भी आ सकता था, तो मेन यही थे जो मैंने आपको बताया। अब इसी पे बेस कुछ क्वेश्चंस भी अभी बता दूंगा, लेकिन पहले मैं आपको पायरिडीन बता देता हूँ। पायरिडीन, अच्छा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पर हेडिंग बना लो पायरिडीन, पायरिडीन, पायरिडीन जो है वो आपके लिए, पायरिडीन की मैं बात कर रहा हूँ, पायरिडीन हेट्रोसाइक्लिक सिक्स मेंबर्ड है, ये आपको पता होना चाहिए। और इसका स्ट्रक्चर अगर देखो पायरिडीन का तो ये होगा, ठीक है। यहाँ पर आपका लोन पेयर होगा और ये आप जानते हुए एरोमेटिक है, एरोमेटिक, ठीक है, साइक्लिक है, प्लेनर है, हकल्स रूल को फॉलो करता है, Huckel's four n plus two pi electron rule को फॉलो करता है for n is equal to one के लिए। अब बाहर वाले इलेक्ट्रॉन लोन पेयर काउंट नहीं होते हैं, ये बात भी आप ध्यान देना, बाहर वाले इलेक्ट्रॉन काउंट नहीं होते, ये बात ध्यान दीजिएगा, ठीक है। इसको बनाने के लिए आप जो हैं वो हमारी डिटेल स्टडी हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड की है, वहाँ पर जाइएगा तो आपको पता बताया गया है कैसे बनाते हैं। फिर भी एक मेथड मैं आपको यहाँ बताए दे रहा हूँ, है ना। डाई एमीन हाइड्रोक्लोराइड से आप इसको बना सकते हैं, या फिर आप लेबोरेटरी में बनाना चाहें तो लेबोरेटरी में आप इस कंपाउंड से भी बना सकते हैं। ये मैंने लिया पायरिडीन का ही कंपाउंड, यहाँ सी डबल ओ एच ले लिया। इसको आप बोलते हैं क्या, अगर आपको पता हो, निकोटिनिक एसिड के नाम से जाना जाता है। इसको दो एन ए ओ एच के साथ में गर्म कर दीजिए, यहाँ पर सी ए ओ, वही सेम लेबोरेटरी प्रिपरेशन है, आप पायरिडीन बना सकते हो। तो यहाँ पर मैं पायरिडीन लिखे दे रहा हूँ, ठीक है। साथ में वही बिल्कुल जैसे एन मीथेन वाली प्रिपरेशन थी वही होगी, मीथेन वाली प्रिपरेशन थी वही होगी। एक तो ये चले आइए। दूसरी चीज़ ये है कि आप नेक्स्ट बना सकते हो, मेरे हिसाब से डाइएमिन हाइड्रोक्लोराइड से बना के देख लो। तो ये हो गया सी एच टू, ये हो गया आपका सी एच टू, ये हो गया आपका सी एच टू, ये हो गया आपका N H two dot S C L, या फिर N H three positive C L negative भी लिख सकते हो। चलो जैसे ही लिख देता हूँ, यहाँ पर एन एच थ्री पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव।
यहाँ पर आ जाइए सी एच टू, यहाँ पर आ जाइए सी एच टू, यहाँ पर आ जाइए एन एच थ्री पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव लिख दिया। इसको जैसे हीट करोगे तो आपको पता होना चाहिए N H four C L उड़ा देना यहाँ से और एच सी एल उड़ा देना, तो यहाँ से N H four C L जाने दो और एच सी एल जाने दो, हाँ, तो कंपाउंड आपका ये बच जाएगा। इसे बोलते हैं पिपराइडीन। तो यहाँ पर मैंने ये पिपराइडीन छोड़ दिया। अब इसको जैसे ही पी डी और कार्बन के साथ में इसके हाइड्रोजन उड़ाना है, इसे बोलते हैं डिहाइड्रोजिनेशन, और खट से आप बना लीजिएगा, ये क्या बन गया आपका पायरिडीन बन जाएगा। ऐसे बना लेना। पायरिडीन जो होता है इसकी मेन बात यह है कि पायरिडीन की कुछ रिएक्शंस जो हैं वो इम्पॉर्टेंट है, वो मैं आपको बताए दे रहा हूँ, उनमें से ही हो सकता है आपको एग्जाम में मिल जाए, ठीक है। एक तो बात है number one, pyridine basic character रखता है। कैसा होता है? बेसिक होता है। बेसिक नेचर क्यों है ये भी आपको बताए दे रहा हूँ, क्योंकि इसके पास लप्पू है। लप्पू समझते हो, लोन पेयर है। ये हो गया आपका बेसिक नेचर, क्योंकि इसके पास लोन पेयर है और इस लोन पेयर की वजह से ये कैसा होता है, बेसिक नेचर रखता है, ठीक है। और अगर इसको हम H positive से रिएक्शन करा दें तो ये पायरिडीनियम आयन बना लेता है। तो यहाँ पर बन गया आपका पायरिडीनियम आयन। H जोड़ दो, यहाँ पॉजिटिव लगा दो, इसको बोलते हैं पायरिडीनियम, पायरिडीनियम आयन नाम दिया गया है, ये ध्यान देना, ठीक है। अब इसकी कुछ रिएक्शंस है वो मैं आपको बताता हूँ। अगर पूछा जाए पिपराइडीन ज़्यादा बेसिक है कि पायरिडीन, तो बताना पिपराइडीन ज़्यादा बेसिक है, उसका लोन पेयर फ्री रहता है जो डोनेट किया जा सकता है, ये मोर बेसिक है। यहाँ पर पिपराइडीन जो है, पिपराइडीन मोर बेसिक होता है, मोर बेसिक होता है और पायरिडीन लेस बेसिक होता है, ये याद रखना, ये कंपैरिजन आ सकता है। पायरिडीन हो गया, पायरिडीन जो होता है ये लेस बेसिक हो जाता है, लेस बेसिक हो जाता है, ठीक है। चलो इसके बाद ये फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन नहीं देता, तो ये बात याद रखना, बाकी सब रिएक्शन बनाएगा ये। पोजीशन नंबर थर्ड पर रिएक्शन बनाएगा, ये भी ध्यान रखना। जैसे अगर मैं बात कर लेता हूँ, ये है हमारे पास में जिसका नाम है पायरिडीन, ठीक है। पायरिडीन की रिएक्शंस अगर मान लीजिए मैंने कराई, यहाँ पर मैं H two S O H N O three से करा देता हूँ, H two S O four के साथ में, तो इसे आप नाइट्रेशन बोलते हो। तो नाइट्रेशन में फिर क्या कंडीशन है, यहाँ पर N लग गया और यहाँ पर लगा दो आप एन ओ टू, तो ये हो गया आपका थ्री नाइट्रो। यहाँ से गिनोगे one two three, three nitro. ऐसे ही अगर आप ब्रोमीन से करा दो, बी are to से करा दो, है ना, ब्रोमिनेशन करा दो, तो ब्रोमिनेशन में आपका वही थ्री ब्रोमो, सब सेम रिएक्शंस चलती हैं, कोई नई बात यहाँ पर नहीं है, ठीक है। ऐसे ही आप सल्फोनेशन कराओगे तो सल्फोनेशन में भी H two S O four आपको पता ही है, है? तो सल्फो लगा देना, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल इजी रिएक्शंस है। यहाँ पर एस ओ थ्री एच लगा देना, लेकिन पायरिडीन जो है वो फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन नहीं देता, इस बात का जरूर ध्यान रखना। ये क्वेश्चन आ सकता है, मुझे संभावना लग रही है कि फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन नोट कर लो, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन पायरिडीन नहीं देता है, नो रिएक्शन, क्योंकि ये खुद ही भाई अगर आपने इसके, ये खुद बेस है, पायरिडीन देता क्यों नहीं, पहले तो ये भी जानकारी चाहिए ना। ये अब मान लो आपने C H three C L डाला और यहाँ पर लुईस बेस एसिड डाल दिया, ये तो खुद लुईस बेस है, ये खुद लुईस बेस है और ये लुईस एसिड है, दोनों संगम बना लेंगे। ये आपका लुईस एसिड है और जैसे ये लुईस एसिड मिलेगा खट से सॉल्ट बना लेगा, तो सॉल्ट बनने की वजह से ये पर्टिकुलर रिएक्शन नहीं देता है। तो ऐसी बातें भी आपको मेरे हिसाब से ध्यान रखनी चाहिए। और अब बात आ जाती है आइसोक्विनोलिन और क्विनोलिन की, तो वहाँ पर भी थोड़ा सा बता देता हूँ। पहली बात तो आपको ये बताऊँ कि क्विनोलिन का स्ट्रक्चर क्या होता है। तो यहाँ पर क्विनोलिन, ये सब इंपॉर्टेंट है, इतना रिवाइज कर लेना, हंड्रेड परसेंट आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। ये मैंने क्विनोलिन का स्ट्रक्चर बना दिया, ये आप क्विनोलिन बना लो ऐसे, ठीक है। यहाँ पर एन लगा दो और ये ऐसे बना दो, ये हो गया क्विनोलिन। अब क्विनोलिन में जो पोजीशन है वो जान लो, पोजीशन को जानना बहुत ज़रूरी है। पोजीशन नंबर वन ये हो गई, ठीक है, टू ये हो गई, थ्री ये हो गई, अब इसके बाद आप चले आओ फोर ये हो गई, लाइन चलना फाइव ये हो गई, सिक्स ये हो गई, सेवन ये हो गई, एट पोजीशन आपको दिखेंगी, ठीक है। यहाँ पर ये पोजीशन आपकी अल्फा है, ये पोजीशन आपकी बीटा है, ये पोजीशन आपकी गामा है, याद रखना, ठीक। अब इसकी सबसे इंपॉर्टेंट जो आपके सिलेबस में स्क्रैप सिंथेसिस है, तो यहाँ पर S K R A U P apostrophe S Skraup synthesis. तो स्क्रैप सिंथेसिस जो है ये पूछी जा सकती है, लेकिन पूरी नहीं, नाम पूछा जा सकता है। तो क्विनोलिन को किससे बनाया जाता है? स्क्रैप सिंथेसिस से बना सकते हो आप, ये आ सकता है पेपर में क्वेश्चन, ठीक है। इसे कैसे बनाते हैं वो मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। देखो ये मैंने लिया एनिलीन, एनिलीन के दोनों हाइड्रोजन बेचारे अलग अलग दिखा दो जिससे ये शर्मिंदा ना होने पाए। उसके साथ बिठा दो एक्रोलीन। अब एक्रोलीन कैसे बिठा लोगे वो मैं बता रहा हूँ। सी एच टू ले लीजिए, double bond C H. Chemistry अगर आप हमारे साथ रहेंगे तो फिर इसमें एकदम अप टू the mark हो जाएगा। तो इसमें वन फोर एडिशन करा दो, वन कमा फोर एडिशन आप करा दीजिए। जैसे ही वन फोर एडिशन कराएंगे आप तो यहाँ पर फिर वही जैसा अटैचमेंट है वैसे रखिएगा, चेंज कुछ नहीं करना है। यहाँ पर एन लगा दो, यहाँ पर एच लगा दो, यहाँ सी एच टू लगा दो, यहाँ सी एच लगा दो, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ सी एच और यहाँ पर हो जाएगा आपका ओ एच।
ठीक है। इस OH के बॉन्ड को यहाँ ले आना, जब यहाँ लाओगे तो ये वाला जो है जो आपको नेगेटिव दिख रहा है ना, ये इसे इस पे आ जाएगा खट से, है ना, हाइड्रोजन पूरे वापस आ जाएंगे। तो इसकी कंडीशन क्या हो जाएगी नेक्स्ट, इसे टाटोमेराइज बोलते हैं, टॉटोमेराइजेशन। अब टाटोमेराइजेशन में क्या हुआ, टाटोमेराइजेशन में ये रिंग तो इफेक्ट किया नहीं क्योंकि यहाँ में छेड़ना भी नहीं है, ये रिंग तो ऐसा ही रहा, लेकिन यहाँ काम होने लगा, देखो एन एच दिखने लगा, यहाँ पर क्या दिखेगा, सी एच टू दिख ही रहा है, ये हाइड्रोजन उठ के यहाँ पर आ जाएगा, सिंपल सी बात है। और जो एक अटैचमेंट यहाँ होगा वो हाइड्रोजन चला जाएगा। तो ये आपको क्या दिखने लगेगा, सी एच टू हो गया, फिर यहाँ पर सी एच टू हो गया, फिर यहाँ पर क्या बचा, केवल सी एच ओ बचा ना भाई। ये वाला हाइड्रोजन हटाओ, गड़बड़ कर रहे हैं थोड़ा सा, ये वाला हाइड्रोजन जो है वो यहाँ आ जाएगा क्योंकि ये बॉन्ड इधर आएगा ना इस वजह से। तो यहाँ पर हो गया आपका सी एच ओ, ये बना। अब इस कंडीशन में क्या करना है, इसका जो हाइड्रोजन जो आपको ऑक्सीजन ये दिख रहा है, ये यहाँ से रिलीज करके यहाँ से बॉन्ड अटैच करना पड़ेगा। तो नेक्स्ट यानी एसिडिक मीडियम में रिएक्शन कराना, जैसे ही एसिडिक मीडियम में कराओगे रिएक्शन तो ये कंडीशन आपकी ऐसी बन जाएगी। यहाँ पर एन एच, घबराना बिल्कुल नहीं है, यहाँ सी एच टू, यहाँ पर भी सी एच टू, यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ दिखेगा, यहाँ पर आपका H दिखेगा। अब ये बॉन्ड ऐसे ही रहेंगे, दिख रहे हैं आपको नहीं, और एक H जो इसका अंदर वाला है ये यूज कर लेना। जैसे ही करोगे तो साइक्लाइजेशन प्रोसेस कराना, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ साइक्लाइजेशन, समझ लेना साइक्लाइजेशन जैसे ही होगा ये वाला H उठ करके कहाँ, ये नेगेटिव हुआ, ये खट से H ऊपर चला जाएगा। जब ऊपर चला जाएगा तो फिर आपको सिंपल वे में दिखाई देने लगेगा कंपाउंड। क्या कंपाउंड, देखो यहाँ OH हो गया, अब आ गया, हमारा काम हो चुका है, सी एच टू हो गया, सी एच टू हो गया, यहाँ पर एन एच दिख ही रहा है, ये हो गया। अब इसके बाद लास्ट स्टेप आपके सामने बनी है, वेरी गुड शिवानी, ये कंपाउंड हमारा बन गया वन कॉमा टू डाईहाइड्रोक्विनोलिन, बिल्कुल बहुत शाबाश, वेरी गुड। तो इस तरीके से, लेकिन यहाँ पर अभी डबल बॉन्ड नहीं आया है, इसीलिए आप भी आप क्विनोलिन नहीं लिख पाओगी, अंदर डबल बॉन्ड डेवलप करना है अभी। तो यहाँ पर concentrated H two S O four जब डालोगे तब शिवांग शिवानी ये OH जाएगा, यहाँ से H, अब डबल बॉन्ड आएगा। अब जो आप कंपाउंड लिख रहे हो वो आएगा, अब आएगा कंपाउंड जो आप लिख रहे हो वो अब आएगा। यहाँ पर ये आ गया N और यहाँ H रहा, यहाँ डबल बॉन्ड आया। फिर आपने क्या काम किया, फिर इसका ऑक्सीडेशन करा दो। जैसे ही ऑक्सीडेशन कराओगे C six H five N O two की प्रेजेंस में अब आपका रिंग कंप्लीट हो जाएगा। तो रिंग कंप्लीट हो गया, कंप्लीट इसे स्क्रैप सिंथेसिस के नाम से जानते हैं, पढ़ लीजिएगा, नाम आएगा, कंपाउंड पूछा जा सकता है लास्ट वाला, बाकी आपसे कुछ नहीं पूछा जाएगा, बेफिक्र रहिएगा। इसका नाम है आपका क्विनोलिन, क्विनोलिन नाम है, याद रखना, ठीक है। इसमें बहुत खास बात नहीं, कुछ रिएक्शंस बहुत ऐसी नहीं है, लेकिन हाँ फ्रीडल क्राफ्ट ये भी नहीं देता है, तो ये बात आप ध्यान देना, ये भी फ्रीडल क्राफ्ट नहीं देता है। It also does not give, it also does not give Friedel Craft, Friedel Craft, ये भी फ्रीडल क्राफ्ट नहीं दे पाता है। और दूसरी इस पे जितने भी अटैक होते हैं वो पोजीशन नंबर आप मान के चलो जो सबसे ज़्यादा अमाउंट बनता है वो एट पर बनता है, ठीक है। तो यह ध्यान देना, बहुत बहुत खास बात नहीं। पोजीशन नंबर फाइव भी अटैकिंग मानी जाती है, फाइव वाले भी प्रोडक्ट इस पर बनते हैं। इसमें एक रिएक्शन याद रख लेना, चीची बाबिन रिएक्शन। तो चीची बाबिन बताए देता हूँ, चीची बाबिन रिएक्शन याद रखना। चीची बाबिन से मुझे याद आया कि चीची बाबिन आ सकती है, बाकी तो डिटेल मैंने पढ़ाई है, लेकिन फिर भी आप चीची बाबिन रिएक्शन को याद रखिएगा कि आ सकती। किससे कराते हैं चीची बाबिन में? N A N H two sodamide से कराते हैं और हीट करते हैं। तो चीची बाबिन रिएक्शन आ सकती है, किसी भी रूप में पूछी जा सकती है कि प्रोडक्ट क्या मिलेगा या फिर चीची बाबिन रिएक्शन में किससे रिएक्शन कराते हैं। तो याद रखिएगा ये यहाँ एन एच टू लग गया, इसका नाम है two amino quinoline, two amino quinoline याद रखना, आपको पता रहेगा, ठीक है। ये चीची बाबिन को जरूर याद रखिए। पोजीशन नंबर यहाँ पर ज़्यादा स्टेबल जो कंपाउंड बनते हैं, फाइव पोजीशन जो होती है वो ज़्यादा मानी जाती है, मोर स्टेबल मानी जाती है। और पोजीशन नंबर एट भी इसमें अटैक, अगर एट पे कराओगे तो एट वाले सब्स्टिट्यूशन बनते हैं, और वैसे तो आपको पता है कि पाँच पे भी अटैक होता है, लेकिन दोनों के स्ट्रक्चर में डिफरेंस है। अगर एट को देखोगे तो मोर स्टेबल जो है केवल दो ही बनते हैं, मोर स्टेबल केवल दो ही बनते हैं, ठीक है। और जो लेस स्टेबल हैं वो दो बनते हैं, उसमें एरोमेटिक सेक्सटेट नहीं बनता। तो पोजीशन नंबर फाइव जो होती है इसकी अटैकफुल पोजीशन मानी जाती है। तो यहाँ पर आपको मैं लिखे दे रहा हूँ पोजीशन नंबर फाइव, ये वाली पोजीशन जहाँ मैं डॉट रख रहा हूँ, फिफ्थ पोजीशन जो होती है ये अटैक पोजीशन मानी जाती है। पूछी जा सकती है कि आपसे कौन सी पोजीशन ज़्यादा अटैक होती है, ठीक है। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन में आती है, बिल्कुल सही आपने लिखा है कि चीची बाबिन रिएक्शन जो है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन है। चलो ये बात इन्होंने बढ़ाई है लुबना ने, तो इसमें मैं बढ़ा देता हूँ क्योंकि ये सब बच्चे बहुत समझदार हैं। यहाँ पर न्यूक्लियोफिलिक पूछी जा सकती है, nucleophilic substitution. Thank you Lubna for this information कि आपने याद दिला दिया कि सर ये बात ऐड करिए। चलिए इसके बाद अगर आपको जानकारी लेनी है तो फिर आप सिंपल सी बात है आइसोक्विनोलिन के भी थोड़ा सा पढ़ लेना, और बहुत नहीं इसका नाम आम पढ़ लो बस, बाकी ख़त्म है। आइसोक्विनोलिन, आइसोक्विनोलिन कंपाउंड जो है इसका स्ट्रक्चर याद कर लो, नाम याद कर लो, बाकी इसकी सिंथेसिस कौन सी है उसको पढ़ लो बस। सिंथेसिस में किससे कराते हैं बस, कुछ नहीं फालतू समय आपके पास में है नहीं, लोड ओवर हो जाएगा, इसलिए इतना ही पढ़िए, that is sufficient.
ये हो गया आपका आइसोक्विनोलिन बन गया। इस आइसोक्विनोलिन में आप नाम याद रखिए फोर कॉमा फाइव क्या बोलते हैं, बेंजो पायरिडीन के नाम से जाना जाता है, पायरिडीन के नाम से जाना जाता है, ठीक है, याद रखना। इसका जो प्रिपरेशन है वो करते हैं हम लोग, किससे करते हैं, Bischler, B I S C H L E R, Bischler Napieralski, N A P N A P I E R A L S K I, Napieralski synthesis से करते हैं, नाम याद रखना अगर पूछा जाए तो, ठीक है। और बाकी आपको मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा रिएक्शंस नहीं पूछी जाएंगी इसमें, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। और दूसरी है कि आइसोक्विनोलिन का ऑक्सीडेशन और पढ़ के चले जाना, क्योंकि सिलेबस में है इसलिए oxidation of iso oxidation of isoquinoline, चलिए ये इंपॉर्टेंट है इसलिए बता रहा हूँ। मुझे जो लग रहा है वो मुझे मेरे हिसाब से जो चीज़ आ सकती है वो मैं फटाफट आपको बताए दे रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर ऑक्सीडेशन अगर कराओगे के एम एन ओ फोर से, और ये के M N O four alkaline होना चाहिए, बेयर्स रिएजेंट जिसे एल्कलाइन, ठीक है। तो एक बनता है थैलिक एसिड, एक बनता है थैलिक एसिड और एक बनता है आपका सिंकोमैरिक एसिड, सिंकोमैरिक एसिड बोलते हैं। ये हो गया आपका थैलिक एसिड और ये हो गया आपका सिंकोमैरिक एसिड, ठीक है, ये हो जाएगा।